अब देखो यहाँ पर मैं आपको एक बहुत ही छोटी सी ट्रिक बताने वाला हूँ बट बहुत ही यूस्फुल चीज है अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली पहले जो आप तरीका अपनाते हैं अगर उससे आपको 10 सब्सक्राइबर्स मिलते हैं तो चीज हम किसी ब्लॉग के ऊपर बोल रहे हैं यही होता है तो जनरली जो हम लिंक देते हैं वो किस तरीके से नहीं है वो ये लिंक है यह देखो यहाँ पर ठीक है मैं इस लिंक को वापस एक बार यहाँ पर ओपिन करता हूँ तो आपको यह चीज समझ में आयगा आज़ेग तो आप चाहो तो यह जो C आपको बीच पे दिख रहा है आप इसको भी रिमूव कर दोगे कोई शूनी है सेम आपको आपका जो यूजर है वो इसी तरीके से अगर आप ये लिंक दोगे तो उसी चैनल पेज पे वो लैंड करेगा वट यहां पर मैं यह नहीं चाहता हूँ कि यह सबस्क्राइब बटन यहां पर दिखाई दे पिकास जो सबसे पहला अपने चैनल के साथ कोई भी विजिटर जो हमारा आता है और हम क्या चाहते हैं कि सबसे पहला जो इंटरेक्शन हमारे चैनल के साथ उस विजिटर का हो वो इस तरीके से हो कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसे में जो आप देख रहे हो यहाँ पर जो सब्सक्राइब का बटन है तो राइट साइड में है और काफी छोटा सा है मैं यह चाहता हूँ कि वो जिस लिंक के उपर क्लिक करें और हमारे चैनल पर आए उस वक्त उसे यहाँ पर जो बें में है यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पर उसे एक पॉप अप दिखे जिसमें सब्सक्रिपशन का call to action वाइट बास समझ मैं आर इसमें subscription को call to action हो तो वो ज़्यादा appealing लगेगा वहाँ पर chances ज़्यादा होगे कि वो जो user है जो भी visitor है हमारे channel पर है वो subscribe करें अब यहाँ पर बात link की हो रही है तो मैं एक बार आपको यह भी दिखा देता हूँ अगर आप confused ना हो यह जो c दिख रहा है ना आपको इसको आप remove करेंगे तब भी यह काम करेगा ठीक है इसमें बहुत ज़्यादा परिशान होनी की ज़रूरत नहीं अब यह link जैसे मैंने बता है यह link आप internet को पर अलग अलग जगे पर use करते हैं क्या मैं नहीं चाहता हूँ कि वो इस तरह के से land मैं चाहता हूँ यहाँ पर एक pop-up आए तो उसके लिए आपको क्या करना है बहुत simple से चीज है बस जो आपको यह channel है ठीक है चाहिए वाला आप URL मान लो चाहिए वाला इस channel URL के आगे आपको यह use करना है ठीक है आप question mark देख रहा हूँ ना यह channel का URL हो गया और उसके आगे बस आपको यह use करना है ठीक है किसी भी channel के आगे आप इसको use कर सकते हो तो for example मैं यहाँ पर इसको paste करता हूँ ठीक है और यहाँ पर इसको वापस एक बार hit करूँगा now you will see कि जो page load होगा किस तरीके से होगा और जो हमें pop-up दिखाई देगा वो यहाँ पर किस तरीके से दिखाई देगा आप देखो यहाँ पर क्या दिखा रहा है confirm channel subscription are you sure want to subscribe to WSQTech और यहाँ पर आपको subscribe का call to action डिरेक्ट दिखाई दे रहा है यहाँ कि user को इस बार यहाँ पर नहीं जाना पड़ा है तो जब कभी भी आप link को use करो ठीक है YouTube के बाहर जब कभी भी आप link को use करो आपने Facebook के उपर use करो Twitter के उपर use करो कोई भी social media platform के उपर use करो blog के उपर use करो WhatsApp से आप share कर रहे हो कहीं पर भी आप अपने link को use कर रहे हो इस purpose से चाहे वो paid campaign से क्यों नहीं हो इस purpose से कि लोग हमारे channel के उपर आया हो subscribe करें I'll recommend you कि आप इस तरीके से उसके आगे जो आपका channel का URL है उसके आगे आप ये जो छोड़ी सी चीज़ है अगर आप इसको add करेंगे तो definitely वो pop-up की तरह आएगा हम लोग फिर से एक बार करके देखते हैं यहाँ पर ठीक है मैं वापस को hit करता हूँ वो एक pop-up की तरह आएगा और जहाँ वहाँ पर फिर chances काफी बढ़ जाते हैं जो भी जैसे आगर आपने ब्लॉग में लिंक को प्रमोट किया है वहाँ पर आपने बोला होगा ठीक है कि आपको जाके चैनल को सब्सक्राइब करना हो वही चीज़ यहाँ पर reflect होगी तो जादे चांस है पहले सब्सक्राइब कर लेगा और उसके बाद वह आगे बूफ होगा चैनल का भी ऑप्शन है पर सब्सक्राइब का भी यहाँ पर आप्शन है तो आप अपने यूट्यूब चैनल के साथ यूज़ कर सकते हैं वाइल यूज़ आ प्रमोटिंग यूर इस पडिगलर वीडियो में इतना ही मिलता है नेक्ट वीडियो में तिल देन गुडबाई